बहुत सारे लोग हैं वो जो डिप्रेशन का शिकार हैं, जो पैनिक का शिकार हैं, जो ओसीडी का शिकार हैं, जो फोबिया या ओवर थिंकिंग का शिकार है, वो लोग बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं, जिस मिस्टेक के कारण वो कभी भी नहीं ठीक हो पाते। वो बहुत सारी मेडिसिन्स भी यूज़ कर रहे होते हैं, बहुत सारी दवा भी यूज़ कर रहे होते हैं, कई बार योगा भी करते हैं, मेडिटेशन भी करते हैं और फिर फाइनली फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं इन सब चीज़ों से। अच्छा, वो मिस्टेक क्या कर रहे होते हैं? अक्सर मुझसे जब बात कर रहे होते हैं तो मुझे कह रहे होते हैं कि सर मुझे ऐसा लगता है कि मैं पूरा ठीक नहीं हो पाऊंगा, मैं हंड्रेड परसेंट नॉर्मल नहीं हो पाऊंगा, मैं सर मुझे पता है कि मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं हो पाऊंगा, सत्तर अस्सी परसेंट ही हो पाऊंगा। अच्छा, वो ठीक तो पूरा होना चाहते हैं, लेकिन बार-बार अपने आप को ये मैसेज दे रहे होते हैं कि मैं पूरा ठीक नहीं हो पाऊंगा, मैं हंड्रेड परसेंट नहीं हो पाऊंगा, सत्तर अस्सी परसेंट हो जाएगा लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं हो पाएगा। अच्छा, जब हम बार-बार अपने दिमाग को ये मैसेज दे रहे होते हैं, कंटिन्यूसली ये मैसेज दे रहे होते हैं, तो हमारे दिमाग के अंदर जो एक्सेप्टेंस क्रिएट होती है ना, वो एक्सेप्टेंस ना ठीक होने की ही एक्सेप्टेंस क्रिएट होती है कि ठीक है, अपने को पूरा ठीक तो होना ही नहीं है। जब तक आप पूरा ठीक नहीं होगे तब तक आप इस प्रॉब्लम से बाहर नहीं आ पाओगे। हमारा दिमाग जो पूरी तरह से नॉर्मल होने वाली जो स्टेट है ना, जो हम चाहते हैं, इस दुनिया में हर एक इंसान चाहता है कि वो पूरी तरह से नॉर्मल हो जाए, जो पूरी तरह से ठीक हो जाए, हंड्रेड परसेंट वो हर चीज़ के अंदर नॉर्मल हो जाए, चाहता तो वो ये है, लेकिन बार-बार जो दिमाग में ये मैसेज देते हैं ना, नहीं पूरा तो ठीक नहीं हो पाएंगे, हंड्रेड परसेंट थोड़ी होता है यार इसमें, ये पूरी तरह से क्योर ही नहीं होता, हंड्रेड परसेंट क्योर नहीं हो पाएंगे, हमेशा अपन पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाएंगे। जब हम बार-बार बार-बार अपने आप को ये मैसेज दे रहे होते हैं तो हमारा दिमाग जो पूरी तरह से ठीक होने वाली जो अवस्था होती है उसके प्रति नॉन एक्सेप्टेंस क्रिएट कर देता है। और जैसे ही उसके प्रति नॉन एक्सेप्टेंस क्रिएट होती है तो हम अपने आप को चाहे कितना ही पॉजिटिव करने की कोशिश कर लें या कितनी ही हम मेडिसिन खा लें या कुछ भी योगा कर लें, मेडिटेशन कर लें, हम इस चीज़ से बाहर नहीं आ पाते। तो हम ये जो बार-बार अपने आप को ये जो मैसेज दे रहे हैं कि नहीं मैं ठीक नहीं हो पाऊंगा, मैं नॉर्मल नहीं हो पाऊंगा, मुझे तो नहीं लगता पूरा ठीक हो जाऊंगा, आप अगर ये स्टेटमेंट बोल रहे हो ना, मैं कह रहा हूँ दुनिया का कोई भी पर्सन आपको हंड्रेड परसेंट ठीक कर ही नहीं सकता। कोई भी चीज़, कोई भी तरह का ट्रीटमेंट आपको पूरी तरह से नॉर्मल कर ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि हमने हमारे दिमाग को एक घेरे के अंदर पैक कर दिया, एक घेरे के अंदर डाल दिया, एक दायरे के अंदर डाल दिया। दिमाग सिर्फ नहीं ठीक होने वाली चीज़ को तो एक्सेप्ट करता है, नेगेटिव चीज़ को तो एक्सेप्ट करता है, पॉजिटिव के लिए आपने एक नॉन एक्सेप्टेंस क्रिएट कर दी, उसके लिए ऑटोमेटिक हमारे दिमाग के अंदर इग्नोरेंस क्रिएट हो जाती है। जो भी सही होने वाला स्टेप है ना, हमारा दिमाग मानेगा भी नहीं उसको। फिर लोग कहते हैं कि सर पॉजिटिव तो करने की कोशिश करते हैं लेकिन पॉजिटिव होता नहीं है। अरे कहां से होगा जब आप कंटिन्यूअसली अपने आप को ये मैसेज दे रहे हो। इस मैसेज की वजह से आपका जो माइंड है वो नेगेटिव के लिए तो स्ट्रांग होता जा रहा है, आपका माइंड नेगेटिव के लिए तो रिजिड होता जा रहा है, पॉजिटिव के लिए आपका माइंड क्या होता जा रहा है, लेस जो आपका फ्लेक्सिबल है वो होता जा रहा है और धीरे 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 नेगेटिव चीजों को तो आप एक्सेप्ट कर लेते हो, फिर पॉजिटिव आपकी एक्सेप्टेंस से बाहर हो जाता है, फिर आप कभी भी ठीक नहीं हो पाते इस चीज से। तो हमें हमारा ये स्टेटमेंट, खुद को कन्विंस करने का तरीका, खुद से बातचीत करने का तरीका, जो भी हम ईच एंड एवरी मोमेंट पे जो भी हम बोल रहे हैं ना, that is very very important in our life. आप जो कुछ भी अपने आप को बोल रहे हो, जो कुछ भी सजेशन आप दे रहे हो, ये सजेशंस हमारे बदलने चाहिए। हम अपने आप से बोलना शुरू करें, मैं पूरी तरह से ठीक हो जाऊंगा, मैं हंड्रेड परसेंट नॉर्मल होऊंगा, दुनिया में ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो पूरी तरह से ठीक नहीं हो सकती। अपने आप को बार बार अपने आप को बताएं, किसी भी प्रकार का डिप्रेशन ऐसा नहीं है, किसी भी प्रकार का पैनिक ऐसा नहीं है, किसी भी प्रकार का फोबिया ऐसा नहीं है, किसी भी प्रकार की मानसिक शिकायत ऐसी नहीं है जो पूरी तरह से ठीक नहीं हो सकती। ये हंड्रेड परसेंट ठीक होने वाली चीज है। जब आप इस थॉट के साथ अगर आप किसी चीज पे वर्क करते हो ना, मैं कह रहा हूं आपको ठीक होने से कोई भी नहीं रोक सकता, आपको कोई भी ठीक होने से नहीं रोक सकता। किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी हो, कुछ भी क्यों ना हो, ये अगर आदत बना लो ना तो आपको कोई भी ठीक होने से नहीं रोक सकता। आप हंड्रेड परसेंट ठीक होके ही रहेंगे।